हेलो दोस्तों, वेलकम बैक तो माई चैनल, मैं हूँ नक्ष और आप देख रहे हैं, ड्रग इन फो इंडिया जैसा कि आप देखी रहे हैं, आज के वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आए हूँ दो बेबी मसाज ओयल जो मेरे पास जो ओयल हैं वो हैं, एक है जोनसन बेबी ओयल और दूसरा है डाबर लाल बेबी ओयल ये दोनों ही ओयल बहुत ज़्यादा चलने वाले ओयल हैं, इनको लोग बहुत ज़्यादा यूज करते हैं बच्चों की मसाज के लिए तो सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूँ, ये है जोनसन बेबी ओयल, ये एकदम ट्रांस्पेरेंट है, बिल्कुल एकदम लिक्विड, पानी जैसा लगता है और ये है हमारे पास डाबर लाल तेल, ये एक लाल रंग का आता है, बिल्कुल डार्क रेड, और ये इसका बोटल है तो हम इन दोनों ओयल को कंपेर करेंगे, इनमें कौन सा अच्छा है, विंटर्स के लिए तो सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूँ, जोनसन बेवी ओयल, ये 100 ml का बोटल है, और इसका MRP है 120 रुपे, और ये मुझे 120 रुपे का ही मिला है, दूसरे तेल की बात करूँ तो ये है डाबर लाल तेल, ये भी 100 ml का बोटल है, और इसका MRP है 120 रुपे, और ये भी 120 रु और ये मिनरल ओयल से बना होता है, इसमें होता है विटामिन E और मिनरल ओयल, और उसमें फ्रेग्नेंस मिलाकर ये ओयल बनाया जाता है, डाबर लाल तेल की बात करें तो, ये तिल के तेल में आयरुवेदिक जड़ी भूटिया मिलाकर बनाया जाता है, और उससे इसका स्मूद और हेल्थी बनती है और यह दिखने में भी लगता है जैसे जड़ी बूटियों का तेल हो इसमें जो इसका फ्रेग्रेंस है वो भी दवाई के जैसा होता है इसमें एक पर्फियूम टाइप की खुश्बू है और यह एक आर्टिफिशल केमिकल टाइप का लगता है तो कुल मिलाके इनका कमपैरिसन करें तो मेरी ज़र में इनमें डाबरलाल तेल ज्यादा बेटर है इससे बच्चों की हड्यां मजबूत भी बन दिया है और यह पुराना फॉर्मूला है हमारा इंडियन फॉर्मूला है और जोंसन का ओईल जो है यह कोस्मेटिक जैसा लगता है इसलिए मैं इन दोन में अगर आप मुझसे कोई पुछे का कौन सा ओईल यूज करें बच्चे के लिए तो मैं डाबरलाल तेल की सला दूंगा और विंटर्स के लिए तो मैं बिल्कुल ही डाबरलाल तेल की सला है तो यह था मेरा जोंसन बेबी ओल और डाबरलाल तेल का कंपैरिजन अगर आपको मेरा वीडियो लगा तो प्लीज लाइक करें और सब्सक्राइब करें मेरा चैनल ड्रग इंफो इंडिया मैं ऐसे इंफॉर्मेटिव वीडियो आपके लिए आगे भी लाता रहूंगा त किसी नए प्रोड़क्त के साथ अब तक के लिए गुड़ बाई